पर्देश विकास गणगुरा डूंगरी जिला बैतुल के अंतरगत गिराम डाबर ढ़ना में 90 मकान है और इसमें आंगनवाडी नहीं होने का समस्या है आंगनवाडी साब को क्या परिखा लिए? आंगनवाडी में कापी बच्चे लोग आते हैं, रूम भी छोटा है, हम लोग भी बैठते हैं तो हमारे कोई परिशानी होते हैं बच्चे लोगों को भी आपका निक्ती कब हुआ था? एक नोग दो हजार ची आपको अभी किसी गावाडी में इसके बारे में कुल बताया थे किया कि आंगनवाडी बहन बनाने हैं नहीं बताये, किसी नहीं बोला लेकिन हमारे बच्चे लोग आ रहे हैं, खुद हमको समझता है, छोटा कमरा है तो लोग भी बिठालेंगे बच्चे लोगों साथ बच्चे दर्ज है आंगनवाडी केंदर पर पन वहां पे आंगनवाडी नहीं हैं और आंगनवाडी ना होने के कारण यहां के महिलाओं को बहुत ही परेशाने का सामना करना पड़ता है जैसे गर्भवती महिलाए, धातरी महिलाए, यह सब वहां आते हैं और यह एक किराय के रूम पे यह आंगनवाडी संचाली थे प्रहेले सार अंगनवाडी नहीं थाविपर इस ये अंगनवाडी बन गया इसमें किसने किसने सायब किया पन काम से प्रस्ताव बनाएं अभी यह कूनसा बिल्डिंग बन रहा है ये आंगनवाडी भावन बन रहा है, मितलब इनके क्या जगे नहीं के कारेंड थोड़ा लेट हुआ और क्या हम लोग पंचास से जैसे मोहन भीया भी है वो वीडियो बना के लेके किया, तो ऐसे असर हुआ तो यहां आगनवाडी बिल्डिंग पास हुआ, पास होने के बाद हम लोग पंचास से भी लिख के दियें, तो अब स्यूकरिती हो गया तो बन रहा है थोड़े दिन में, कितने एक दिन लाइग जाएगा पंचास साब, बस इसको बहुत-बहुत मोटे इसाब से एक अपता सम्मझेगा, मैं मुहनलाल मध्यपरदेश से इंडिया हनट के हुआ हुआ है